हलो एब्रिवान आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं कि ट्विन प्रिग्नेंसी होने पर जब आपकी डिलीवरी होती है तो डॉक्टर जो है बहुत ही बारीकी से बच्चों की निगरानी करते हैं ताकि ये पता किया जा सके कि आपके जो बेबी हैं वो डिलीवरी को सभाल पा रहे हैं या फिर नहीं क्योंकि ट्विन प्रिग्नेंसी वे ये बहुत जादा संभाबना रहती है खासकर तब जब डिलीवरी में बहुत अधिक लंबा टाइम लग जाता है तो ऐसे में बच्चा जो है एक या फिर दोनों अचानक से किसी भी प्रॉब्लम में आ सकते है इसलिए आपको जो है लाज्ट टाइम पर डिलीवरी का जो डिसीजन है वो बहुत ही जादा सो समझ कर लेना है ट्विन्स बेबी होने पर जब आप बजाइना से डिलीवरी कराने का प्रयास करती हैं तो ऐसे में बहुत अधिक संभाबना होती है आपको संदंस या सक्सन की हेल्प की जरूरत होगी और यह कब जो होता है वो आपके बेबी को वर्ट कैनाल से बहार आने में मदद करने के लिए होता है लेकिन इन दोनों से आपके बेबी को रिस्क या फिर कॉम्प्लिकेशन्स होने की भी संभाबना हो सकती है और इसके अलाबा जब आप अपने ट्वीन्स बेबी को बिना किसी दवा के सुभाविक रूप से जनम देने की कोशिश करती है लेकिन ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है कि इस पीच आपको दवाओं की जरूरत ना पड़े ये बात आपको समझदा बेहत जरूरी है तो ऐसे में जब आपका एक बच्च्चा ब रुक जाती है तो ऐसे केस में जो है आपके दूसरे बच्चे को बाहर निकालने के लिए दवाओं की आबश्यक्ता बिल्कुल हो सकती है ऐसे में जो दवाएं दी जाती है तो उनका अपना बिल्कुल रिस्क हो सकता है तो इस बारे में आप अपने डॉक्टर से बात जरू करें